क्वेश्चन नंबर 71 में क्या दिया है कि cot A plus cosec A का वैल्यू क्या है, 2 है, तो हमें किसका वैल्यू निकाल, ए acute angle दिया है तो हमें 9 टेन ए, फिर 16 cosec A, 5 sin A और 3 टेन ए, इन सब का क्या करना है, जो भी एक्सप्रेशन दिया है वैल्यू निकालना है। तो जो चीज़ें पता होनी चाहिए वो ये है कि cosec A plus cot A का वैल्यू जो होगा वो होगा 1 by cosec A minus cot A. आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे होगा, तो cosec plus cot into cosec minus cot करेंगे तो cosec square minus cot square होगा, जिसका वैल्यू क्या होता है 1। तो यहाँ से अगर हम ध्यान से देखें तो cosec A minus cot A का वैल्यू कितना आ जाएगा, तो आंसर आ रहा है कि वन बाई टू आ जाएगा, क्योंकि 1 by cosec A plus cot A आएगा और cosec A plus cot A का वैल्यू 2 है। इन दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा 2 टाइम्स कॉसेक ए, वैल्यू आ गया फाइव बाई टू, तो कॉसेक ए का वैल्यू कितना आएगा फाइव बाई फोर। ध्यान रहे ये हो गया एच बाई पी। सब वैल्यूज निकाल लेंगे, 9 टेन ए है प्लस 16 कॉसेक ए है, नीचे क्या है 5 टाइम्स साइन ए, उसके साथ है 3 टाइम्स टेन ए, यही आया है। क्या करने वाले हैं हम लोग, nine ten, nine tan A है ना, 9 टेन ए का वैल्यू कितना आ जाएगा फोर बाई थ्री और 16 कॉसेक ए अपना है फाइव बाई फोर। डिनोमिनेटर की बात करें तो 5 टाइम्स साइन ए आ रहा है four by five plus 3 times tan A है फोर बाई थ्री। क्या आएगा, न्यूमरेटर में आ गया 12 प्लस चार चौका सोलह एंड पाँच चौका बीस divided by four plus four eight आ गया, तो ऊपर आ गया 32, नीचे आ गया 8, थर्टी टू बाई एट कितना आएगा 4। क्वेश्चन का जो सही आंसर निकल के आया है वो क्या है, ऑप्शन नंबर सी। तो उम्मीद है ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अगर कोई डाउट रहे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लें। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट Pyq का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।